कोरोना महामारी में लोगों को स्वास्थ्य लाभ देने के उद्देश्य को लेकर सूरत से पधारे मेहमान डॉक्टर ने खरगोन जिले में एक केम्प का आयोजन किया, जिसमें बड़ी तादाद में मरीज पहुंचे और बीमारी का इलाज कराया। आपको बता दें कि महामारी दौर में कोरोना भय के आमजन इतना घबराया हुआ है कि मूल बीमारी का इलाज कराने में नाकाम साबित हुआ है। इसी के मद्देनजर यूनिटी हॉस्पिटल के डॉक्टर ने आमजन के स्वास्थ्य लाभ दिलाने की पहल करके खरगोन के मांगरू रोड स्थित सौरभ विद्या मंदिर में कैंप आयोजित किया, जिसमें मरीजों का स्वास्थ्य परीक्षण करके उपयुक्त निर्देश दिए गए। खरगोन से ब्यूरो जयंत गुप्ता की रिपोर्ट।
आज जो शिविर आयोजित किया है, इसके पीछे क्या सोच है, क्या उद्देश्य है इसका?
जी, कोरोना महामारी के बाद ये हमारा पहला आउटडोर सूरत से दूर वाला कैंप है। हम लोग सूरत यूनिटी हॉस्पिटल से बिलोंग करते हैं। वहाँ से हम तीन सौ पचास किलोमीटर दूर यहाँ पर आए हैं और एडवोकेट श्री संजय भाई के सहयोग से ये कैंप हो रहा है। इसका मेन उद्देश्य ये है कि पेरीफेरी सेंटर्स पर कई मरीज़ ऐसे हैं जो पिछले डेढ़ साल एक साल से लॉकडाउन की वजह से अपनी गंभीर बीमारियों का इलाज नहीं कर पा रहे हैं। अभी कैंप में हम लोगों ने जो पेशेंट्स देखे हैं जिनके पास एम आर आई, एक्सरे सब रिपोर्ट्स एक साल पहले के हैं, लेकिन वो फॉलोअप में नहीं जा चुके हैं, तो उनको हम चर्चा विचारणा करके उनको सही गाइडेंस दे रहे हैं, उनको आगे का ट्रीटमेंट कैसे करना वो समझा रहे हैं। इसके अलावा कोविड महामारी के दौरान क्या-क्या ध्यान रखना, और कई मरीज़ ऐसे भी आए हैं जो कोविड के संक्रमित हो चुके हैं और उसकी ट्रीटमेंट लेकर वापस आ चुके हैं। कई बुजुर्ग लोग ऐसे हमने देखे हैं कि जो अभी फेफड़ों की तकलीफ से आए हैं, तो उनका हमारे चेस्ट फिजिशियन जो छाती के विशेषज्ञ हैं वो उनको सही दिशा में मार्गदर्शन दे रहे हैं। यानी कुल मिलाकर मार्गदर्शित करना ये कैंप का एक उद्देश्य है।
अगर कोई मरीज गंभीर निकलता है, उसके लिए क्या सलाह दी जा रही है?
यदि कोई मरीज गंभीर निकलता है तो हमने उनको यहाँ जो इन्वेस्टिगेशंस और यहाँ ट्रीटमेंट हो सकती है वो ट्रीटमेंट लेने का सुझाव दिया है। यदि वो यहाँ पर मैनेज नहीं हो सकता तो यूनिटी हॉस्पिटल ने अपना सेवा का हाथ लंबाया है और उनको बोला है कि भाई ये कैंप से जो भी पेशेंट वहाँ पर आते हैं उन्हें काफ़ी सहायता पूर्वक उनका इलाज कर दिया जाएगा।
क्या नाम सर आपका पूरा?
जी, मेरा नाम डॉक्टर सादिक शेख है। मैं ऑर्थोपेडिक सर्जन यूनिटी हॉस्पिटल में फुल टाइम अवेलेबल हूँ। इसके अलावा हमारी पूरी ऑर्थोपेडिक टीम में और पांच उपलब्ध डॉक्टर हैं जो joint replacement, spine surgery, arthroscopy, hand surgery और ट्रॉमा सर्जरी में उत्कृष्ट कार्य कर रहे हैं।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।